Good evening, this is Neeraj Bangdua and welcome to wifistudy C S I R NET YouTube channel. Today we will discuss about the cylindrical coordinate. हम किसके बारे में डिस्कस करेंगे? Cylindrical coordinate system के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। जो हमने लास्ट टाइम हमने किसके बारे में पढ़ा था? कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के सिस्टम के बारे में पढ़ा था। आज हम सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो कार्टेशियन की जब हम बात कर रहे थे, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की जब हम बात कर रहे थे, तो लास्ट में ड्यू टू टाइम शॉर्टेज मैंने कुछ जल्दी में निपटा दिया था, तो मैं वो दोबारा आपको बता देता हूँ। That is differential area. ये आपका Z Y and X axis और इनके unit vector X cap, Y cap, Z cap. ठीक है, हमने फिर क्या किया था, एक सरफेस ली थी ऐसे, हमने फिर एक सरफेस ली थी। उसके बाद ऐसे कीजिए भाई इसको, ठीक है, ये हमने एक वो बना लिया क्यूब, ये हमने एक क्यूब बना लिया भाई। ठीक है, ये हम नाम दे देते हैं इसको, ये आपका रहेगा A B C D E F G H, ये क्यूब है। इस क्यूब के भी देखना तीन फेस है, फ्रंट, ये आपका साइड, ये आपका टॉप, ये तीन फेस है। तो इन मैं तीन फेस को अलग अलग बना देता हूँ, एक बार तीन फेस को मैं अलग अलग बना देता हूँ। ठीक है, मैं पहले फ्रंट की बात करता हूँ, तो फ्रंट बना लेते हुए फ्रंट आपका कुछ ऐसा बनेगा। ये हमने फ्रंट बनाया, ठीक है, ये हमने फ्रंट बनाया। तो ये हो गया आपका ए बी सी डी, ये आपका ए बी सी डी हो गया। अब देखना जो ये वाली लेंथ है, ये वाली स्मॉल लेंथ है, इसको बोलेंगे हम डी वाई, ये वाली लेंथ आपकी स्मॉल लेंथ है, इसको बोलेंगे डी जेड। ये आपका जेड एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये हमारा एक्स एक्सिस है। तो यहाँ पर इसका एरिया निकालेंगे तो डी ए वाई जेड किसके इक्वल हो गया, डी वाई डी जेड। अब इसकी डायरेक्शन किस तरफ रहेगी, अब हमेशा डायरेक्शन आपके एरिया के केस में हमेशा डायरेक्शन रहेगी एरिया के केस में outside the outside the surface, मतलब आपकी सरफेस के बाहर रहेगी। कुछ ऐसा होगा, ये आपका मान लेते हैं ये क्यूब है, ये उसका फ्रंट फेस है, तो इसका बाहर क्या रहेगा, ये रहेगा। अब ये एक्सिस है जो, ये आपकी ये वाली एक्सिस है, ये एक्सिस है आपको तिरछी नहीं है, मतलब ये बाहर कुछ ऐसे है, तो इसकी डायरेक्शन किस डायरेक्शन में हो जाएगी, इसका जो डायरेक्शन है आपके, जो ये किस डायरेक्शन में हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा आपका एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में, तो यह आ जाएगा एक्स कैप, ठीक है। अगर मैं साइड फेस बनाने की बात करूं, अगर मैं साइड फेस बनाने की बात करूं, ये हो गया आपका फ्रंट। साइड फेस में कुछ ऐसा है तिरछा, फिर उसके बाद ऐसे स्ट्रेट, फिर उसके बाद फिर स्ट्रेट एंड then तिरछा। तो ये वाला डिस्टेंस, मतलब ये वाला डिस्टेंस, ये हो गया बी एफ ई और ये आपका डी। ये वाला आपका क्या है, डी एक्स है, ये क्या आपका डी जेड है। तो अगर मैं यहाँ लिखूं डी ए एक्स जेड, ये हो जाएगा आपका डी एक्स डी जेड। अब इसकी डायरेक्शन किस तरफ रहेगी, अब देखो ये आपका फ्रंट फेस तो एक्स एक्सिस की बात होगी, अब ये वाले फेस की बात है, ये वाले फेस की बात है, इसकी डायरेक्शन किस तरफ होगी, उस साइड होगी, किस तरफ होगी, उस साइड होगी, मतलब आपका वाई एक्सिस में इसकी डायरेक्शन होगी। इसकी डायरेक्शन किस डायरेक्शन में होगी, वाई एक्सिस में इसकी डायरेक्शन होगी भाई। ये लीजिए भाई, ये हो गया वाई एक्सिस में, तो मतलब यहाँ पर वाई आ गया। टॉप व्यू और बना लेते हैं। अब टॉप व्यू को देखिए भाई, टॉप व्यू को मैं यही दिखा देता हूँ। टॉप व्यू को देखिए, ये हो गया, ये वाला क्या है आपका, ये वाला क्या है, ये है वाई और ये वाला क्या है, एक्स है, तो मतलब आपका ये हो जाएगा डी ए एक्स वाई, मतलब डी एक्स डी वाई। अब इसकी डायरेक्शन किस तरफ रहेगी, ऊपर की तरफ रहेगी। ऊपर क्या है, ऊपर क्या गया हुआ है भाई, जेड एक्सिस गया है, तो आप ये जेड एक्सिस लिखोगे, ये आप जेड एक्सिस लिखोगे, ठीक है। अब वॉल्यूम के केस में भी, वॉल्यूम के केस में आपका ये क्यों वेक्टर काम नहीं करेगा, वॉल्यूम के जब डिफरेंशियल वॉल्यूम की हम बात करेंगे, जब डिफरेंशियल वॉल्यूम की हमने बात की है, जैसे कोई एफ की ऐसी सरफेस है, ठीक है, ये आपकी सरफेस होगी। अब इसका आपको X axis, Y axis, Z axis तीनों देखना पड़ेगा। मान लो ये एक्सिस भी देखना पड़ेगा, ये वाला एक्सिस भी देखना पड़ेगा और ये वाला भी एक्सिस देखना, मतलब आपको कोई स्पेसिफिक एक साइड जाने की जरूरत नहीं, तीनों एक्सिस देखने की जरूरत है। तो इसलिए वॉल्यूम आपकी स्केलर क्वांटिटी थी, वॉल्यूम में कुछ नहीं करना होता, वॉल्यूम में कोई डायरेक्शन की हमें जरूरत नहीं होती, ठीक है, वॉल्यूम में कोई डायरेक्शन की हमें जरूरत नहीं होती। अभी मैंने पहले ही कहा था, अगर आपको डिफरेंशियल अगर आपको डिफरेंशियल लेंथ का पता है, अगर आपको डिफरेंशियल लेंथ का पता है तो फिर उसके बाद दिक्कत नहीं होगी। डिफरेंशियल लेंथ हमारी किसके इक्वल आई थी, डिफरेंशियल लेंथ किसके इक्वल आई थी भाई, वो थी d x x vector x unit vector, d y y unit vector, d z z unit unit vector. X Y कीजिए जेड की डायरेक्शन में डायरेक्शन चली जाएगी, वाई जेड कीजिए एक्स की डायरेक्शन में डायरेक्शन चली जाएगी, और जेड एक्स कीजिए वाई की डायरेक्शन में आपके डायरेक्शन चली जाएगी। देखना वाई जेड हुआ, वाई जेड हुआ तो एक्स की में गई, फिर हमने क्या किया एक्स जेड किया तो वाई की डायरेक्शन में गई, और फिर हमने वाई जेड किया तो आपके एक्स में गया। मतलब दो लीजिए, तीसरा जो आपका बचेगा वो उस डायरेक्शन में आपका तो यूनिट वेक्टर होगा। यानी आप दो का मल्टीप्लाई करोगे एरिया के लिए, दो का मल्टीप्लाई करोगे, दो लेंथ ही मल्टीप्लाई होती है एरिया में, तो तीसरे के तीसरे की साइड आपकी डायरेक्शन चली जाएगी, तीसरे की साइड आपकी डायरेक्शन सिंपली डायरेक्शन चली जाएगी। ठीक है भाई, समझ में आया? तीसरे की साइड आपकी सिंपली डायरेक्शन चली जाएगी, उसमें कोई इशू नहीं होगा। ठीक है, आपको बेसिकली डिफरेंशियल लेंथ समझ में आ जाए, फिर उसके बाद कोई इशू नहीं है। ये बात थी कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की, जो इससे पहले मैंने करवाया था। अब आगे चलते हैं। अगर आपको लिमिटेड टाइम में अगर आपको लिमिटेड टाइम में अपना सिलेबस करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कीजिए, प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिए उसको, और सिलेक्ट your goal में C S I R U G C NET apply कीजिए। ठीक है, उसके बाद आपको कुछ ऐसा मिलेगा, ये सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन है, गेट सब्सक्रिप्शन में जाइए, one month, three month, six month, twelve month, twenty four month, जो आपको बेटर लगे वो चूज कीजिए। I advice twelve month का आप चूज कीजिए। ये नाइन सिक्सटी थ्री मंथ पड़ेगा अभी पर मंथ का, nine sixty three per month का आपको पड़ेगा, जो ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का, जो ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का एक साल का पड़ेगा। अगर आपको ये अमाउंट ज़्यादा लगता है तो आपको कुछ डिस्काउंट दिला देते हैं, ये कोड यूज कर लीजिए N R J ten, N R J ten आप कोड यूज करोगे तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा, टेन परसेंट ऑफ मिल जाए, इंस्टेंट ऑफ मिलेगा भी आपको, ये तुरंत ये दिखाई दे जाएगा आपका टेन परसेंट ऑफ हो गया। तो वो ऑफ होने के बाद आपका अमाउंट ये पड़ेगा, मतलब आपका दस हज़ार ही पड़ेगा, कितना, बारह मंथ के लिए। बहुत सस्ता है भाई, बहुत सस्ता है। एग्जाम आपका नज़दीक आ चुका है सी एस I R का, और अभी ऑनलाइन क्लासेज ही चलेगी, भी ऑनलाइन क्लासेज ही चलेगी। मेरा वो पिछला वीडियो आपने देखा होगा तो क्या मैंने बनाया तो है अभी, आपदा में अवसर, आपको कैसे प्रिपेयर करना चाहिए उसके बाद उसमें मैंने इसमें मैंने बताया, तो ये ऑप्शन आपके लिए सबसे बेस्ट है। ठीक है भाई, ये ऑप्शन आपके लिए सबसे बेस्ट है। पेमेंट के भी आपके यहाँ different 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 option है। तो कोड आपका एन आर जे टेन रहेगा, और इसको आपको मेरे ख्याल से आपको जल्दी से जल्दी लेना चाहिए, अपना टाइम वेस्ट ना कीजिए। ठीक है, तो जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी कीजिए। ये मेरी अनअकैडमी पे प्रोफाइल है, मेरा नाम सर्च कीजिए अनअकैडमी पे, तो आपको स्पेशल क्लास अवेलेबल हो जाएगी।
लाइव होती है और that is also free of cost, that is also free of cost, उसके लिए कोई पैसा नहीं लगना पड़ेगा। और यहाँ पर जब आप अनअकैडमी में मेरा ऐप वो नाम सर्च करोगे तो फॉलो का ऑप्शन आएगा, फॉलो पे क्लिक करोगे तो मेरी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। मैंने यार ट्वेंटी एट वीडियो बना दी है, मतलब ट्वेंटी एट क्लास ले चुका हूँ मैं, और क्लास अभी मेरी लाइव चलेगी, कल भी है ग्यारह बजे है भाई, आप देख सकते हो कल ग्यारह बजे भी है, ठीक है। तो हर रोज़ क्लास होती है, तो वहाँ भी आप जा सकते हो, ठीक है। यहाँ पर सी ऑल में जाना, सभी क्लास आपको सीन हो जाएगी। अगर आपको क्लास का नोटिफिकेशन यहाँ से नहीं मिल रहा है तो उसके लिए भी एक अनदर ऑप्शन भी है भाई हमारे पास, वेव्स फिजिक्स टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए, एक चैनल बना रखा है, वहाँ से आपको क्लास का शेड्यूल मिलता रहेगा, वहाँ से आपको क्लास का शेड्यूल मिलता रहेगा, ठीक है। ये कुछ बेसिक सी इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको। आगे हम बात करें cylindrical coordinate system की। आगे अगर हम बात करें cylindrical coordinate system की, आपका थ्री डी में ही होगा भाई, ठीक है, टू डी में तो होगा नहीं, मतलब कुछ ऐसा रहेगा, ये जेड वाई एंड एक्स ये आपका रहेगा, ठीक है। यहाँ हमने कोई पॉइंट लिया, यहाँ पर हमने कोई पॉइंट लिया, ठीक है। इस पॉइंट की प्रोजेक्शन, यहाँ पर कोई पॉइंट लिया, इस पॉइंट की प्रोजेक्शन कहाँ रहेगी भाई, यहाँ पर कोई पॉइंट की प्रोजेक्शन आई है, तो इस पॉइंट की प्रोजेक्शन ये आ गई। अब इसके ये हमने कोई मान लिया रो, इसको माना हमने रो मान लिया, ठीक है, इसको माना हमने रो मान लिया, ये आपका रो हो गया। रो के साथ एक्स एक्सिस ने दो एंगल बनाया, रो के साथ एक्स एक्सिस ने जो एंगल बनाया वो एंगल हो गया भाई फाई, वो एंगल आ गया फाई। अब इसको लेके इसको लेके एक सर्कल बना लीजिए यहाँ पर ऐसे, ये भी हमने एक सर्कल बना दिया, ठीक है। और इसको लेके भी एक सर्कल बना दीजिए, एक सर्कल आपका ये बन गया, ठीक है। अब इन दोनों को ज्वाइन कर दीजिए ऐसे, थोड़े हम ड्राइंग बेकार से आप समझ जाए, यहाँ पर ऐसे ये क्या बन गया अभी आपका एक सिलेंडर बन गया। बेसिकली क्या है हमारे पास, ये एक पॉइंट है यहाँ से, ये आपका रो है भाई। क्या होता है देखो, सिलेंडर में आपको दिखाऊं तो ये आपकी बोतल है, तो ये सिलेंडर है, ये बोतल है जो सिलेंडर है भाई, ये आपका सिलेंडर है, ठीक है, ये सिलेंडर। अब इस सिलेंडर के यहाँ देखिए, ये आपका सेंटर होगा। इस सेंटर से ये वाला डिस्टेंस, ये सेंटर से ये इसके एंड तक का डिस्टेंस, ये क्या हो गया भाई, ये क्या हो गया रो, जो ये वाले यहाँ की बात कर रहे कर रहे हैं हम, ठीक है। ये क्या हो गया, रो हो गया, ये क्या हो गया, रो हो गया, ठीक है। अब ये रो है, अब इसको ऐसे रोटेट करो, इसे को ऐसे रोटेट करो, ठीक है। एक एंगल पे रोटेट करेगा, ये एंगल पे रोटेट करेगा, कंप्लीट सर्कल बनाने के लिए एक एंगल पे रोटेट करेगा, वो एंगल क्या रहेगा आपका, फाई रहेगा। वो एंगल क्या रहेगा भाई आपका, फाई रहेगा, ठीक है। अब मेरे पास दो पैरामीटर आ गए, यहाँ से सर्कल से यहाँ ये रेडियस आ गई और दूसरा ये एंगल आ गया, फाई आ गया, ठीक है। ये एंगल आपका कितना रोटेट करेगा, थ्री सिक्सटी रोटेट कर देगा। अब क्या करना है, अब मुझे क्या चाहिए, ये तो मेरे पास एक सर्कल बन गया, अब मुझे क्या चाहिए, देखो अगर मैं आपको समझाना चाहूँ, यहाँ पर मैं बनाता हूँ, ये देखना एक बार, ये आपका एक्स एक्सिस है, ये हमारी एक रेडियस होगी, ठीक है, एक एंगल हो गया। अब मैंने इसको ऐसे रोटेट कर दिया, ठीक है, तो ये तो एक सर्कल हो गया। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए सिलेंडर चाहिए। अब ऐसे ऐसे सर्कल मैं बनाते रहूँ, ऐसे ऐसे मैं सर्कल बनाता रहूँ, ठीक है, ऐसे ऐसे, तो क्या होगा, आपका एक सिलेंडर बन जाएगा, एक के ऊपर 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 एक, ऐसे करके आपका एक सिलेंडर बन जाएगा, ठीक है। तब क्या करेंगे, इसको ऐसे रोटेट करते जाओ, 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 एक हाइट के बाद ये क्या बन जाएगा, सिलेंडर बन जाएगा। और किस हाइट पे बनेगा भाई वो वो जेड हाइट पे बनेगा। किस हाइट तक बनेगा वो, जेड हाइट तक बनेगा, ठीक है। तो यहाँ रो क्या रहा है आपका, रो क्या रहा है, रो आपकी रेडियस रही है, मतलब आपका वो डिस्टेंस रहा है जो आपने जेड एक्सिस से लिया है। तो लिखना चाहो तो लिख लीजिए भाई, ये आपका काम आ जाता है। जैसे आपका सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट आपका कहाँ काम आता है, आपने किसी वायर की प्रॉब्लम ले ली है, किसी पाइप की प्रॉब्लम हो गई, वह आपका काम आता है। तो रो क्या रहेगा अभी आपका, रो लिखिए रेडियस ऑफ सिलेंडर, ठीक है, रेडियस ऑफ सिलेंडर। आपका फाई क्या है, फाई हमेशा याद रखना, जो एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना है ना, रेडियस और एक्स एक्सिस का एंगल बना है, वो आपका फाई रहता है। लिखिए phi is the is the angle in the X Y plane with X axis with X axis. इसको जो एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बना, भाई याद रखना, जो एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बना वो क्या कहलाएगा आपका, फाई कहलाएगा। वो एक्स एक्सिस के साथ एंगल जो बना वो क्या कहलाएगा, फाई कहलाएगा। जेड क्या है भाई, जेड आपका हाइट है या एक डिस्टेंस है, जो भी आपको बोलना है एक बोलते रहिए। मतलब बेसिकली क्या है भाई, अगर मैं इसको थ्री डी में समझाऊँ, अगर मैं इसको थ्री डी में समझाऊँ तो ये आपका जेड एक्सिस हो गया, ये आपका वाई एक्सिस हो गया, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया भाई। ये तीन है आपके, ये आपको दिखाई दे रहा होगा तो ठीक है, ये आपके तीन हो गए भाई। ये आपका एक्स एक्सिस, ये आपका वाई एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस और ये आपका जेड एक्सिस, ठीक है। एक यहाँ पर मैंने एक रेडियस ले ली, यहाँ पर मैंने एक रेडियस ले ली, ठीक है, यहाँ पर मैंने एक रेडियस ली, उस रेडियस ने एक एंगल बनाया एक्स एक्सिस के साथ, उस रेडियस ने एक एंगल बनाया एक्स एक्सिस के साथ, वो एंगल आपका फाई हो गया। अब वो एंगल की वो लिमिट कितनी रहेगी, एंगल की लिमिट कितनी रहेगी, वो वो एंगल इतना ही रोटेट कर सकता है, थ्री सिक्सटी ही रोटेट कर सकता है। वो एंगल कितना रोटेट कर सकता है, अगर मैं दिखाऊं तो थ्री सिक्सटी ही रोटेट कर सकते हैं। अब उस एंगल को मैं ऐसे रोटेट करता चलता हूँ, एक सर्कल के बाद एक सर्कल के बाद एक सर्कल के बाद एक सर्कल, ऐसे सर्कल बनाता चलूंगा तो इस कंप्लीट जो ये जेड हाइट है, इस जेड हाइट को कंप्लीट को क्या कर लेगा, कवर कर लेगा, ठीक है। तो आपका एक सर्कल के बाद दूसरा सर्कल, तीसरा सर्कल, तो चौथा सर्कल, पांचवा सर्कल, ऐसे सर्कल आपके बनते जाएंगे। तो फाइनली हमारा क्या बन जाएगा, देखो अगर इसकी बात करें तो ये आपकी हाइट क्या हो जाएगी, जेड एक्सिस हो जाएगी, ठीक है। ये रेडियस हो, ये वाई एक्सिस हो गया और ये आपका रेडियस हो गया, ठीक है ना, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया। तो जो यहाँ पर इसने एंगल बनाया, जो यहाँ पर इसने जो एंगल बनाया है, ये वाला एंगल, ये आपका एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बनाया है, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, ये आपका ये ये रेडियस हो गया, ये आपका रेडियस हो गया, और इसने एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बनाया वो आपका फाई हो गया। और इसको ऐसे रोटेट करते चलो, ऐसे रोटेट करते चलो, एक के सर्कल के बाद एक के सर्कल के बाद एक सर्कल के बाद एक सर्कल के बाद, तो आपका क्या हो जाएगा, एक आपका सिलेंडर डेवलप हो जाएगा, एक आपका सिलेंडर डेवलप हो जाएगा। बेसिकली अगर हम बात करें अगर हम बात करें तो डिस्क होता है वो भी एक टाइप का सिलेंडर ही होता है, डिस्क होता है वो भी आपका एक टाइप का सिलेंडर होता है, जिसकी विड्थ बहुत कम, जिसकी हाइट बहुत ज़्यादा कम होती है, ठीक है। और रोटेशन आपकी क्या रहेगी भाई, रोटेशन आपकी क्या रहेगी, एंटी क्लॉकवाइज रहेगी, क्या रहेगी, एंटी क्लॉकवाइज रहेगी, ठीक है। और इस एंगल को हम एजीमुथल एंगल भी बोल देते हैं भाई, इस एंगल को एजीमुथल एंगल भी बोल देते हैं। अब रेंज की बात कर लेते हैं, किसकी रेंज कहाँ से कहाँ रहेगी। अब यहाँ से ये आपकी जो रेडियस है वो जीरो स्टार्ट हुई है, आर आपका कितना ही भी हो सकता है, आर आपका कितना ही हो सकता है, तो मतलब रेडियस की लिमिट क्या रहेगी, अगर रो की बात करें तो आपका इनफाइनाइट से जीरो तक, जीरो से इनफाइनाइट के बीच में आपका रो रहेगा। अगर मैं फाइव की बात करूँ, अगर मैं फाइव की बात करूँ तो जीरो डिग्री से कितने डिग्री तक जा सकता है, थ्री सिक्सटी तक जा सकता है, तो जीरो से फाइव से टू पाई तक जा सकता है। अगर मैं जेड की बात करूँ भाई, ये अप में भी जा सकता है और लो में भी जा सकता है, मतलब माइनस इनफाइनाइट से जेड आपका इनफाइनाइट रहेगा, माइनस इनफाइनाइट से आपका इनफाइनाइट आपका जेड रहेगा, ठीक है। ये आपको समझ में आया भाई। बेसिकली आपका ये आपका जो ये वाला पोर्शन है, अगर मैं ये दूसरे पेन से बनाता हूँ, जो यह ये वाला पोर्शन की अगर मैं बात कर रहा हूँ, जो ये वाले पोर्शन की, ये आपकी रेडियस है, ये आपकी रेडियस है, मतलब यहाँ पर आपका अब इस पॉइंट पे आपका क्या होगा, रो भी होगा, इस पॉइंट पे आपका क्या होगा, रो भी होगा, फाई भी होगा और जेड भी होगा, ठीक है। ये तीनों आपके पॉइंट कंसीडर करे जाएंगे आपके, क्योंकि ये ये आप अगर देख रहे हो ये सरफेस पे नहीं है, सरफेस से बाहर का पॉइंट है, मतलब अगर थ्री डी में बनाए इसको, अगर थ्री डी में बनाए इसको, फिर से थ्री डी में बनाए, तो ये पॉइंट आपका ये पॉइंट आपका वाई जेड प्लेन में नहीं, यहाँ कहीं लाई कर रहा है, ये पॉइंट आपका वाई जेड प्लेन में नहीं, यहाँ कहीं लाई कर रहा है, जहाँ पर आपका तीनों एक्सिस है, मतलब यहाँ बीच में ही कहीं लाई कर रहा है, आपके तीनों प्लेन के बीच में, जहाँ आपका रो फाई जेड आ जाएगा। जैसे हमने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में किया था एक्स वाई जेड वगैरह, यहाँ आपके कोऑर्डिनेट क्या है, रो आपका रेडियस है, फाई आपका एंगल और जेड आपके क्या है, हाइट है। तो मतलब यहाँ पर आपके तीनों कोऑर्डिनेट ये आ जाएंगे, ठीक है, आपके तीनों कोऑर्डिनेट आपके ये आ जाएंगे।
तो ये आपकी रेंज होगी। भी रेंज में आगे लिख देता हूँ, शायद यहाँ दिखाई ना दे। रेंज की अगर मैंने जो बात की थी, रेंज की जो मैंने बात की थी वो रहेगा आपका रेडियस का रहेगा जीरो से फाइव से इनफाइनाइट, मतलब आगे कहीं तक भी जा सकते हैं, इनफाइनाइट प्लेन तक भी जा, इनफाइनाइट प्लेन हो सकता है, ठीक है। आपका एंगल क्या रहेगा अभी, आपका एंगल रहेगा जीरो से टू पाई तक ही जाएगा, थ्री सिक्सटी तक ही, मतलब कंप्लीट रोटेशन करेगा भाई, वो कंप्लीट रोटेशन करेगा, ठीक है। आपका जेड क्या हो सकता है भाई, जेड हमारा क्या रहेगा भाई, जेड आपका प्लस इनफाइनाइट, मतलब अप भी जा सकता है और लो भी जा सकता है, कहीं भी आपका जेड जा सकता है। तो जेड की आपकी रोटेशन और क्या रहेगी, रेंज यही रहेगी, जेड की हमारी रेंज यही रहेगी। तो ये तो हुआ भाई आपका सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट की बात, ठीक है। अब कभी कभार पूछ लेते हैं relation between relation between cylindrical coordinate cylindrical coordinate to Cartesian and Cartesian to cylindrical coordinate system, दोनों ही पूछ लेते हैं भाई आपका, ठीक है, दोनों ही आपका पूछ लेते हैं। तो अब जैसे हमने पहले थ्री डी एक्सिस बनाए भाई, ये थ्री डी बन गया, ये है जेड, ये है वाई, ये है एक्स। अच्छा, जैसे हमने पहले बात की थी, हमने बात की थी यूनिट वेक्टर की, तो इनके यूनिट वेक्टर क्या रहेंगे भाई, इसके यूनिट वेक्टर क्या रहेंगे, यूनिट वेक्टर और देख लेते हैं। इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन की बात करें या इसकी करें, इसमें क्या बढ़ के जा रहा है भाई, सो इसमें इनको छोड़ें, आपकी बात रो फाई है, तो यहाँ पर देखें ये वाला रो आपका किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, रो आपका किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, रो आपका किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है भाई, इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, रो आपका इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, तो मतलब ये आपका रो की डायरेक्शन क्या रहेगी, रो की डायरेक्शन ये रहेगी। अब फाई है, फाई आपका ऐसे जा रहा है, फाई आपका ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, तो फाई की डायरेक्शन आपकी ये रहेगी, ठीक है, फाई की डायरेक्शन आपकी ये रहेगी, ठीक है। अब जेड की बात है, जेड आपका क्या है भाई, जेड ये है, जेड ये है, तो जेड की डायरेक्शन आपकी ये रहेगी। यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन आपके किस में रहेगी, यूनिट वेक्टर की जैसे मैंने पहले बताया था, यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में आपका पैरामीटर इंक्रीज हो रहा है, आप इस डायरेक्शन में भी बता सकते हो, क्योंकि रो आपका इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, यहाँ पर भी ये भी रो ही है, यहाँ रेडियस से आपका ये भी रो ही है, तो इसको यहाँ इस डायरेक्शन में बो, बोल सकते हो आप, बोलना चाहो। और आपका जो वो रहेगा पैरामीटर आपका, ये आपका ऐसे इंक्रीज हो रहा है, ऐसे इंक्रीज हो रहा है, तो आपका ये यहाँ पर भी आप बोल सकते हो, इसकी फाई की डायरेक्शन आपकी यहाँ रहेगी, ठीक है। फाई की डायरेक्शन आपकी रोटेशन में, इसलिए मैंने रोटेशन में बना दिया, रोटेशन में इसलिए मैंने इसको रोटेशन में बना दिया। मतलब आपके यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन किस डायरेक्शन में होगी, जिस डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में आपका पैरामीटर इंक्रीज हो रहा है, जिस डायरेक्शन में आपका पैरामीटर इंक्रीज हो रहा है, उस डायरेक्शन में आपके यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन रहेगी भी, ठीक है।
अब हम बात करते हैं भाई कार्टेशियन से, उसमें हम बात करें, ठीक है। तो हम हमने क्या देखा भाई, हमने देखा ये आपका एक, ये आपका कुछ ऐसा है, तो ये आपका रो है, ठीक है, ये आपका रो है भाई। ये हमने एक एंगल लिया, ये एंगल लिया हमने फाई, ये एंगल लिया फाई, ठीक है, ये एंगल मैंने लिया फाई। अब मैं किसी इस पॉइंट की बात करूँ, अगर मैं इस पॉइंट की बात करूँ, जैसे आपका रो है, जो रो है आपका यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर आपका रो होगा, तो इस पॉइंट पे खाली क्या होगा, रो होगा, ठीक है। इस पॉइंट पे खाली क्या होगा, रो होगा। तो रो यहाँ से किसी एंगल के साथ मूव करा, रो यहाँ से किसी एंगल के साथ मूव करा, ठीक है, तो यहाँ से किसी एंगल के साथ ऐसे मूव किया, तो यहाँ पर इसे कितना एंगल से मूव कर गया भाई, यहाँ से कितना एंगल मूव करके गया, फाइव एंगल मूव करके गया, तो इस पॉइंट पे पहुंचा। इस पॉइंट पे अब कौन क्या क्या हुआ भाई, इस पॉइंट पे अब क्या क्या हुआ, रो एंड फाइव हुआ भाई, ओनली खाली रो नहीं रहा, अब क्या बचा, रो एंड फाइव हुआ है। तो मान लेते हैं ये पॉइंट आपका, ये पॉइंट जो ये पॉइंट है ये आपका ए है, ये आपका ए डैश है, ये आपका ए डैश है, ठीक है, ये आपका ए डैश है। तो अब इसको हमने क्या करना है भाई, एक यहाँ पर जो इसका, यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर ये पॉइंट होगा, यहाँ पर ये पॉइंट होगा, इसकी प्रोजेक्शन आपकी ऐसे रहेगी, ठीक है, इसकी प्रोजेक्शन आपकी यहाँ पर रहेगी। इस पॉइंट से क्या करें, परपेंडिकुलर ड्रा कर लीजिए, परपेंडिकुलर ड्रा कर लीजिए, एक परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस पे ये रहेगा, दूसरा perpendicular X axis Y axis पे ये रहेगा। मतलब ये एंगल आपका कितना रहेगा, नाइन्टी डिग्री का ये रहेगा, ये एंगल आपका कितना रहेगा, नाइन्टी डिग्री का रहेगा, ठीक है। ये थोड़ा इसको मैं थोड़ा सा वो कर देता हूँ, आपको दोबारा से बताता हूँ इसके बारे में। देखिए दोबारा से देखिए, एक्चुअली इसको इस वे में नहीं, इसमें थोड़ा सा चेंज करते हैं। हमने कोई यहाँ पर पॉइंट लिया भाई आपका, मतलब इससे थोड़ा बाहर लिया जिसमें आपके तीनों एक्सिस आएंगे। ये पॉइंट मैंने पी पॉइंट माना, वो हो जाएगा हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, रो आपका फाइव एंड जेड, ये पॉइंट हो गया। अब इस पॉइंट की मैं प्रोजेक्शन देखूंगा, इस पॉइंट की मैं प्रोजेक्शन देखूंगा, तो ये प्रोजेक्शन आई हमारी यहाँ पर। तो यहाँ पर ये पॉइंट क्या है भाई, यहाँ पर ये पॉइंट है रो एंड फाइव है, यहाँ पर ये पॉइंट है रो एंड फाइव। तो यहाँ से ये डिस्टेंस आपका क्या रहेगा भाई, ये डिस्टेंस आपका रो रहेगा, ठीक है। मैंने क्या किया, एक एंगल पे एक एंगल पे ऐसे मैंने वो बना दिया, एक एंगल पे मैंने वो बना दिया आपका कर्व बना दी। तो ये ये आपका ये एंगल कितना है, फाइव है। तो यहाँ से मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, यहाँ से मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, यहाँ से मैंने वाई एक्सिस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, यहाँ पर मैंने वाई एक्सिस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। ये भी आपका नाइन्टी डिग्री है और ये भी आपका नाइन्टी डिग्री है, ये भी आपका नाइन्टी डिग्री है। ये आपका ए है, इसको ए डैश मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, बी डैश मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, ठीक है। अब ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका देखो ये रो है, तो ये क्या रह जाएगा, ये क्या होगा भाई, ये भी रो होगा, तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस। अब इसी से सेम इक्वल डिस्टेंस एक परपेंडिकुलर यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए, सेम परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पर आपका ड्रॉ कर दीजिए, ये भी क्या होगा नाइन्टी डिग्री होगा, ये भी क्या होगा आपका नाइन्टी डिग्री होगा, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ यहाँ से एक पार्टिकल चला, यहाँ से एक पार्टिकल चला, उसने फाइव डिस्टेंस मूव किया, फाइव डिस्टेंस मूव किया, तो यहाँ पर क्या बन गया आपका रो एंड फाइव बन गया आपका। यहाँ खाली रो नहीं बचा, यहाँ पर क्या बच गया, रो एंड फाइव बच गया। यहाँ पर क्या बच गया आपका, रो एंड फाइव बच गया, ठीक है। अब इसी को अगर मैं इसी को एक स्फीयर में बनाऊँ, इसी को मैं एक स्फीयर में बनाता हूँ, इसी को मैं एक स्फीयर में बनाता हूँ, भैया ये लो मैंने एक स्फीयर में बना दिया। इसी चीज़ को जो ये आपका नीचे वाला कोऑर्डिनेट, इसको मैं एक स्फीयर में बनाता हूँ, टू डी में बनाता हूँ। ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ठीक है। इसी को मैं एक स्फीयर में बनाता हूँ, X axis and Y axis, ठीक है। तो हमने क्या किया भाई, देखो ये यहाँ पर कितना है, यहाँ पर भी रो है, ये पॉइंट हमने मान लिया ए है, ये पॉइंट हमने मान लिया ए है। जैसे ये आपका रो, यहाँ भी रो है, जो ये स्फीयर लिया, यहाँ पर खाली रो था, रो से यहाँ मूव किया, रो से यहाँ मूव किया तो यहाँ पर रो फाइव हो गया, यहाँ पर भी रो है। और एक यहाँ से हम ऐसे करेंगे, यहाँ से हम यहाँ ऐसे करेंगे तो यहाँ पर भी आप, ये भी आपका रो ही है। लेकिन यहाँ पर क्या बनाया, एक एंगल बनाया, यहाँ पर एक एंगल बनाया, फाइव एंगल बनाया, मतलब ए पे आपका रो है, ए डैश पे भी आपका रो ही है। ए पे पॉइंट कौन से, ए डैश पे पॉइंट कौन से बनेंगे, रो एंड फाइव बनेगा, मतलब एक एंगल भी आपका साथ में आ गया, मतलब एक एंगल भी आपका साथ में आ गया, ठीक है। अब इससे आपका एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो, इससे आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो। जैसे हमने वाई पे किया, इसको हमने क्या बोल दिया, बी डैश बोल दिया भाई, इसको मैंने क्या बोल दिया, यहाँ पर बी डैश बोल दिया। इस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो, इस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो। एक्स डैश का जो परपेंडिकुलर था उसको मैंने क्या बोला था, बी बोला था। एक्स डैश का जो परपेंडिकुलर था उसको मैंने क्या बोला था, ये मैं थोड़ा डिफरेंट पेन से कर देता हूँ परपेंडिकुलर। ये एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए भाई, ठीक है। ये भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए, ये हमारा बी हो गया, ये हमारा बी हो गया, और ये क्या हो गया हमारा बी डैश हो गया, ठीक है। ये हमारा बी डैश हो गया। ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया अभी हमने, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया। अब हमें क्या देखना है, अब हमें क्या देखना है, ये वाली डिस्टेंस कितनी है, ये वाली डिस्टेंस कितनी है और ये वाली डिस्टेंस की, इसको मान लेते हैं, इसको हम मान लेते हैं अभी वाई, इसको मान लेते हैं हम एक्स, इसको मान लेते हैं हम एक्स। अब मुझे एक्स एंड वाई ही तो निकालना, मुझे एक्स एंड वाई ही तो निकालना है। तो भाई ये एंगल आपका क्या है, ये एंगल फाइव है, तो कोस फाइव किसके इक्वल होता है, कोस फाइव किसके इक्वल होता है भाई आपका, कोस फाइव होता है भाई आपका base by base by hypotenuse, base by sorry hypotenuse, perpendicular नहीं, बेस बाय हाइपोटेन्यूज, मतलब बेस बाय बी लिख देता हूँ, बेस को, हाइपोटेन्यूज को एच लिख देता हूँ। बेस आपका क्या है, बेस आपका क्या है, एक्स है, एंड हाइपोटेन्यूज आपका क्या है, that is rho, that is rho. तो एक्स आपके किसके इक्वल हो गया, rho cos phi, rho cos phi, ये आपका हो गया। तो अब इस इसमें देखोगे भाई ये आपका वैसे भी अगर कुछ भी याद नहीं हो, आपको कुछ भी याद नहीं हो, और यहाँ से अगर आप साइन फाई निकालोगे तो मैं एक और चीज़ और बता दूँ, अगर आप साइन फाई निकालोगे तो साइन फाई निकालोगे तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, वो हो जाएगा वाई बाय रो, मतलब आपका वाई किसके इक्वल आ गया, रो साइन फाई। अगर आपको कुछ भी याद नहीं है तो एक्स एक्सिस वाला, अगर जब हम एंगल देखते थे प्लस टू में एक्स एक्सिस वाला आपका कोस की टर्म बनती है और वाई एक्सिस वाला आपका साइन की टर्म बनती है। तो यहाँ से हमने देखा, यहाँ से हमने देखा x is equal to x is equal to rho cos phi and y is equal to rho sine phi आ गया भाई, रो साइन फाई आ गया। बट बट जेड कंपोनेंट आपका क्या रहेगा भाई, जेड कंपोनेंट क्या रहेगा, ये क्या है भाई, ये तो एक हाइट ही तो है, ये हाइट है। अब ये पॉइंट, ये दोनों पैरेलल है, दोनों पैरेलल है, ये परपेंडिकुलर दोनों इक्वल है, तो आपका ये हाइट कितनी होगी भाई, ये जेड कंपोनेंट आपका सेम एज it is रहेगा, जेड कंपोनेंट की हाइट रहेगी, जेड कंपोनेंट की हाइट रहेगी। मतलब इस इक्वेशन को मैं वन मानूँ, इस इक्वेशन को टू मानूँ और इस इक्वेशन को थ्री मानूँ, तो square and add square and add equation one and two, आपको इक्वेशन वन एंड टू को ऐड कीजिए, ये हो जाए एक्स स्क्वायर प्लस में y square is equal to rho square cos square phi plus में रो स्क्वायर साइन स्क्वायर फाई, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर प्लस में y square is equal to rho square cos square phi square आपका ये आपका यहाँ पर रो स्क्वायर कॉमन लेगा तो क्या हो जाएगा, कोस स्क्वायर फाई प्लस में साइन स्क्वायर फाई आपका किसके इक्वल हो गया, वन के इक्वल आ गया। तो एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर किसके इक्वल आया, रो स्क्वायर के, तो रो किसके इक्वल आया, under root x square plus में वाई स्क्वायर, रो किसके इक्वल आया, under root x square plus में वाई स्क्वायर के। एक कोऑर्डिनेट तो आपका ये आ गया, अभी कन्वर्जन का आपको पता लग गया, ठीक है। आगे अगर अगर हम मैं करूं, अगर डिवाइड डिवाइड यहाँ नहीं यहाँ लिख देते इसको, डिवाइड टू बाय वन, दो को वन से डिवाइड कीजिए तो ये हो जाएगा भाई आपका y by x is equal to rho sine phi by rho cos phi, तो कैंसिल, तो टेंजेंट ऑफ फाई किसके इक्वल आ गया, वाई बाय एक्स, फाई किसके इक्वल आ गया, tangent inverse y by x. ये आपका फाई में कन्वर्जन हो गया, मतलब रो का भी कन्वर्जन हमें निकाल लिया और फाई का भी कन्वर्जन हमें निकाल लिया। जेड हमारा जेड एज it is रहेगा, जेड हमारा जेड एज it is रहेगा भी, ठीक है। तो ये एक चीज थी। अब हम बात करें भाई, अब एक फोर फैक्टर की बात करते हैं, that is लिखिए another factor transformation of transformation of vector P in in the cylindrical coordinate to the Cartesian coordinate.
भाई मान लो कोई आपको पी वेक्टर दे रखा है, उसको सिलेंड्रिकल को कार्टेशियन में करना है, मतलब कोई पी वेक्टर हमें दे रखा है रो फाई जेड, ठीक है, पी वेक्टर हमें दे रखा है, वो किस में बनाना है, हमें एक्स वाई जेड में बनाना है। तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा भाई, यहाँ पर पी मेरा वेक्टर है तो P X P Y P Z मैंने आपका जो हमें निकाला है, यहाँ पर जो एक्स वाई जेड है भाई इसको मैंने P X P Y P Z को लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखें तो आपका पहले रो वाली टर्म देख लीजिए, रो वाली आपका क्या क्या है, इस पूरे को, इस पूरे तीनों टर्म को रो के साथ डिफ्रेंशिएट कर दो, इस पूरे टर्म को रो के साथ डिफ्रेंशिएट करो तो यहाँ पर डी रो आ जाएगा, कोस फाई आपका कांस्टेंट हो जाएगा, यहाँ आपका डी रो हो जाएगा, यहाँ पर साइन फाई आपका कांस्टेंट हो जाएगा, यहाँ कुछ नहीं है तो जीरो हो जाएगा, मतलब आपका यहाँ पर क्या रहेगा cos phi sine phi and zero, ठीक है, ये हो गया। अब इस टर्म को, इस टर्म को करली बाय करली फाई कर दीजिए, करली बाय करली फाई क्या हो जाएगा माइनस साइन फाई, ये हो जाएगा जीरो, सॉरी जीरो नहीं, ये हो जाएगा कोस फाई, और ये हो जाएगा आपका curly by curly phi zero. अब इसको कर लीजिए curly by curly Z, curly by curly Z and curly by curly Z, ये हो जाएगा अभी आपका जीरो, ये हो जाएगा अभी आपका जीरो। बट यहाँ पर आपका, यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपका जेड की टर्म है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा आपका P rho P rho P phi and P Z, आपका इस तरह का एक कन्वर्जन बन जाएगा। तो ये वैसे ऐसे होता नहीं, याद करने का एक तरीका है, ऐसे करली बाय करली फाई का डिफ्रेंशिएशन करना नहीं है, याद करने का आपको एक तरीका है। मतलब आपने कभी देखा होगा पी एक्स पी वाई और पी जेड ये किसके इक्वल है, ये हो जाएंगे आपके cos phi sine phi zero minus sine phi cos phi zero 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 one. बहुत सारे बच्चों को तो ये टेबल ही याद नहीं होती, तो ये आपको याद रखने का एक तरीका हो गया, ठीक है, rho P phi and P Z. इसका एक और तरीका बताएंगे अभी आगे, एक और तरीका इसका आगे बताएंगे, ठीक है। तो ये आपके कोऑर्डिनेट सिस्टम में हो गया भाई। अगर हम ये तो हो गया अभी आपका सिलेंड्रिकल टू कार्टेशियन, उल्टा लिखना हो तो कार्टेशियन टू सिलेंड्रिकल लिखना तो उल्टा लिखना हो तो क्या करना है भाई, ट्रांसपोज ले लीजिए, ट्रांसपोज ले लीजिए मैट्रिक्स का। ट्रांसपोज में क्या होगा भाई, आपका मैट्रिक्स का ट्रांसपोज लेगा, जो रो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉलम में। तो फिर यहाँ पर आपका क्या रह जाए, इसको थोड़ा साफ सा लिख देते हैं, ये हो जाए P rho P phi and P Z. तो यहाँ पर आपका क्या आएगा भाई, P rho P phi P Z, ये हो जाएगा आपका ट्रांसपोज हो गया। ये आपका ये आपका क्या है, रो है, ये आपके कॉलम है। तो मतलब आपका इसको कीजिए cos phi minus sine phi zero, फिर आपका sine phi cos phi zero and zero zero one, ये हो जाएगा अभी आपका। और यहाँ पर आ जाएगा P X, P Y and P Z. ये आपका Cartesian coordinate cylindrical to Cartesian हो जाएगा, ठीक है, ये आपका सिलेंड्रिकल टू कार्टेशियन हो जाएगा। अब हम एक और बात कर लेते हैं, छोटी सी चीज की और हमारी बात बच गई है, that is differential length. That is differential length. क्या भाई आपका डिफरेंशियल लेंथ, अगर डिफरेंशियल लेंथ आपको समझ में आ गई है, डिफरेंशियल लेंथ आपका इस केस में भी समझ में आ गई है, तो फिर आप वो आराम से कर लोगे। क्या कहते हैं जो ये है आपका डिफरेंशियल एरिया और डिफरेंशियल वॉल्यूम। तो डिफरेंशियल लेंथ की हम बात कर लेते हैं, ये ऐसे बना बना दीजिए, ये हमने कोई रो पॉइंट ले लिया है, ठीक है, ये हमने कोई रो पॉइंट ले लिया है। तो अब ये आपका कोई ना कोई एंगल भी होगा फाई, यहाँ पर कोई ना कोई एंगल भी होगा फाई। अब आपका रो किस डायरेक्शन में बढ़ेगा, इस डायरेक्शन में बढ़ेगा, वो हमने मान लिया डी रो है, ठीक है, वो हमने मान लिया भाई डी रो है। अब ये कोई ना कोई एंगल भी आपका बढ़ेगा, वो एंगल आपका किस डायरेक्शन में बढ़ेगा, एंगल आपका इस डायरेक्शन में बढ़ जाएगा, ये एंगल आपका डी फाई होगा। तो ये वाली कर्व हमें निकालनी है, ये वाला लेंथ हमें निकालना है, ये हो गया भाई आपका डी फाई। तो एक लेंथ तो हमने ये निकाल ली, एक लेंथ आपका यहाँ पर ये वाली लेंथ जो ये आर्क बनी है, ये आर्क बनी है, एक लेंथ हमें ये निकाली। आर्क किसके इक्वल होती है भाई, आर्क होती है जो ये लेंथ है, आर्क होती है जो ये लेंथ है and multiply by this angle में, and multiply by this angle, तो ये आपका डी फाई हो गया। अब आपको ये भी सोचा होगा भाई ये ऐसे कर लेते हैं तो या ये हो जाए डी रो इंटू में डी फाई, तो दो स्मॉल क्वांटिटी मिलेगा, बहुत छोटी क्वांटिटी बन जा बना देगी, वो आपका नेग्लिजिबल होगा, ठीक है, वो आपका नेग्लिजिबल होगा। तो यहाँ से मुझे दो कोऑर्डिनेट मिल गया आपका, आपका एक तो रो हो गया, ठीक है ना, डी रो हो गया जो स्मॉल क्वांटिटी बढ़ा है, एक आपका फाई हो गया। अब मुझे किसकी फॉर्म में निकालना है, आप एंगल ये फाई है ना भाई, फाई को आप लेंथ में ऐड नहीं कर सकते, फाई को आप लेंथ में ऐड नहीं कर सकते। आपको लेंथ में ऐड करने के लिए क्या चाहिए, लेंथ ही चाहिए। तो लेंथ के लिए आपको देखो यहाँ पर ये वेरिएशन नहीं हुआ, स्मॉल वेरिएशन, जो ये ब्लैक कलर से मैं इसको बार बार डार्क किए जा रहा हूँ, ये है, तो ये आपकी एक आर्क बन गई। आर्क आपका किसके इक्वल होता है, एंगल मल्टीप्लाई बाय में उस लेंथ के इक्वल होता है। तो आपका डी एल किसके इक्वल हो जाए, डी एल किसके इक्वल हो जाए अभी आपका rho d rho, d rho plus में आपका डी एल किसके इक्वल हो जाए, डी रो आपका किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है भाई, इसका यूनिट वेक्टर आपका रो के डायरेक्शन में ही आएगा, प्लस में आ जाए भाई आपका rho d phi, unit vector आपका फाई आ जाएगा भाई, ठीक है। फिर अगर हम बात करें डी जेड, आपका जेड डायरेक्शन में तो बढ़ेगा ही वो आपका डी जेड हो जाएगी, ये आपकी यूनिट लेंथ होगी, ये आपकी यूनिट लेंथ होगी। अब एरिया निकालने में कोई मेहनत नहीं करनी, अगर देखो अगर आपको इन दो का एरिया निकालना है तो इस डायरेक्शन में मल्टीप्लाई हो जाएगी, सिंपल सी बात है। देखो मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर से बना देता हूँ, अगर इन पहले दो का निकालना है तो इस डायरेक्शन में आपकी डायरेक्शन हो जाएगी, ठीक है। अब आपको इन दो का निकालना है आपको लास्ट टू का, तो फर्स्ट के डायरेक्शन में आपकी डायरेक्शन हो जाएगी। अगर आपको अगर आपको फर्स्ट और थर्ड के बीच में निकालना है, फर्स्ट और थर्ड के बीच में निकालना एरिया, तो आपका बीच वाले के केस में आपकी डायरेक्शन हो जाएगी। मतलब अगर हम बात करें डिफरेंशियल एरिया की, अगर हम बात करें डिफरेंशियल एरिया की, तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ पर एक बार वो लिख लेते हैं, differential length D L which is equal to D rho rho direction में and rho d phi phi direction में एंड एंड आपका डी जेड जेड डायरेक्शन में। अब बात करते हैं डिफरेंशियल एरिया की, बात किसकी करते हैं, डिफरेंशियल एरिया की बात करते हुए, डिफरेंशियल एरिया की बात करते हैं। तो मैं अगर निकालूँ पहले पहले दो के मैं निकालता हूँ तो ये हो जाएगा D A rho and phi, ये हो जाएगा आपका rho d rho and d phi. Angle की डायरेक्शन किस डायरेक्शन में जाएगा आपका, डायरेक्शन किस में जाएगा अभी आपका जेड डायरेक्शन। फिर मैं बात करूँ D A and phi Z, ये हो जाएगा आपका रो डी फाई डी जेड, और डायरेक्शन किस में जाएगी भी आपकी, डायरेक्शन किस में जाएगी, डायरेक्शन जाएगी आपकी रो में, डायरेक्शन जाएगी आपकी रो में। आपका इन दो की बात करें, अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट और थर्ड की, मतलब D A and Z and rho, तो ये हो जाएगा आपका D rho D Z. Direction आपकी किस में हो जाएगी भाई, डायरेक्शन आपकी किस में हो जाएगी फाई के उसमें, डायरेक्शन आपकी किस में हो जाएगी फाई के उसमें आपकी डायरेक्शन हो जाएगी। तो ये आपका एरिया है, ये आपका एरिया, ये आपका एरिया। वॉल्यूम के केस में मैंने बताया था अभी, वॉल्यूम के केस में आपका कोई पंगा नहीं होना चाहिए। डिफरेंशियल वॉल्यूम का केस में तो आप क्या करोगे, तीनों का ऐसे मल्टीप्लाई कर दोगे डिफरेंशियल वॉल्यूम, तो आपका डी वी किसके इक्वल हो जाएगा, rho d rho d phi and d Z, d rho d phi and d Z, ये आपका हो जाएगा। अगर मान लो आपको कभी कभार इंटीग्रेशन में लिखना पड़ गया तो भी ऐसे तीन लिमिट हो जाएगी, ये हो जाएगा rho d rho d phi and d Z, ठीक है। सबकी मैंने यूनिट बता रखी है, सबकी मैंने यूनिट बना बता रखी है आपका minus infinite to infinite, then zero से टू पाई एंड ये हो जाएगा आपका, ये क्या रहेगा अभी हमारा आपका जीरो से इनफाइनाइट, ठीक है, जीरो से आपका इनफाइनाइट आपकी यूनिट रहेगी, जीरो से इनफाइनाइट आपकी यूनिट रहेगी भी, ठीक है। ये आपका बताया। अब जैसे मैंने आपको पहले बताया ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो केस था, जो ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो केस था उसके बारे में बात कर लेते हैं। अब वहाँ की हमारी जो बात है, जैसे x किसकी इक्वल था रो कोस फाई, y किसकी इक्वल था रो साइन फाई, और z आपका किसके इक्वल था z था। उसको हम इस वे में भी लिख सकते हैं, उसको हम इस वे में भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका, यहाँ पर लिखिए एक्स वाई जेड रो आपका phi and Z, rho phi Z. तो ये हो जाएगा आपका, रो की टर्म लिख लीजिए, रो की टर्म क्या है cos phi और यहाँ पर साइन फाई और यहाँ पर जीरो। अब इसका डिफ्रेंशिएशन कर लीजिए फाई के रिस्पेक्ट में, मतलब ये क्वांटिटी का मैंने डिफ्रेंशिएशन किया रो के रिस्पेक्ट में, इस क्वांटिटी का रो के रिस्पेक्ट में गया, इस क्वांटिटी का जीरो के रिस्पेक्ट में, तो नहीं हुआ। अब इस क्वांटिटी का मैं क्या करता हूँ, फाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करता हूँ, तो ये हो जाएगा भाई आपका माइनस साइन फाई, वही टर्म एज it is आ जाएगी, यहाँ पर हो जाएगा आपका कोस फाई और यहाँ पर जीरो। अब इस क्वांटिटी का मैं जेड के रिस्पेक्ट में करूँगा, जीरो हो जाए जीरो हो जाए वन हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे मान लो मुझे x के लिए कोई क्वांटिटी लिखनी है, मुझे x के लिए कोई क्वांटिटी लिखनी है, तो उसमें क्या रहेगा बेसिकली, अगर मैं x के लिए कोई क्वांटिटी लिखूंगा, x के लिए अगर मैं कोई क्वांटिटी लिखूंगा rho cos phi minus sine phi, ये हो जाएगा आपका यहाँ पर इसका इसके साथ, तो ये हो जाएगा x के लिए अगर मैं कोई क्वांटिटी लिखूंगा तो ये हो जाएगा आपका rho cos phi minus phi sine phi, ठीक है। ये आपका डायरेक्शन हो जाएगा, ये आपका डायरेक्शन हो जाएगा। अगर मैं y के लिए कोई डायरेक्शन लिखूंगा तो ये हो जाएगा आपका डायरेक्शन को आप पीछे भी लिख सकते हो, जैसे इसमें लिखूंगा साइन फाई रो प्लस में कोस फाई फाई, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो भाई। अगर मैं बात करूं अगर मैं बात करूं मुझे उसके लिए लिखना पड़े, अगर मुझे रो के लिए लिखना पड़े तो रो किसके इक्वल हो जाएगा भाई, रो किसके इक्वल हो जाएगा, रो आपका एक्स के साथ है और वाई के साथ है, जो हो जाएगा cos phi x cap plus में साइन फाई वाई कैप। अगर मुझे फाई के लिए लिखना पड़े, अगर मुझे फाई के लिए लिखना पड़े minus sine phi x cap plus में कोस फाई वाई कैप, ये आपका अलग अलग है। ये भाई आपको ये वैल्यू याद होनी चाहिए, याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इस वे में लिख लेना, इस वे में लिख लेना, आपको याद करने की जरूरत नहीं है। जिससे पहले बताया उस वे में लिख लेना या इस वे में लिख लेना, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो उस तरीके से आप लिख लेना भाई, उस तरीके से आप लिख लेना, ठीक है। तो ये आपका सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम था, ये आपका क्या था, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम की, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम जो आपकी क्लास होगी। उसके बाद हम बात करेंगे कर्ल, डाइवर्जेंस, ग्रेडियंट, ये आपके तीन बच गए भाई, ठीक है। इसके बाद हम ड्रैग डेल्टा के बारे में बात करेंगे। तो ये आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये पसंद आए, अगर आपको समझ में लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा ये वीडियो, तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंडों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, तो आपसे मिलते हैं कल, तब तक के लिए thanks, bye bye.